Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. चल रही है क्लास प्लेन इन 3D की, और लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि एक प्लेन का इक्वेशन जिसमें कि एक पॉइंट है जिसका पोजीशन वेक्टर है वेक्टर ए, और दो अनदर वेक्टर इस प्लेन के अंदर है, एक है वेक्टर बी और एक वेक्टर सी। एक स्पेशल पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, वो मैं आपके सामने यहाँ पे डिस्कस करना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे से यहाँ तक क्या बन गया था, वेक्टर पॉइंट पी का था वेक्टर आर, और इसको ज्वाइन करने वाला वेक्टर जो बना था बेटा वो बना था r minus A, r minus A. अब जब मैंने आपको वेक्टर पढ़ाया था तब मैंने बताया था कि तीन coplanar vector A B C, अगर तीन कोप्लेनर वेक्टर होते हैं तो एक वेक्टर दो का लीनियर कॉम्बिनेशन होता है। क्या होता है? एक वेक्टर दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पे भी ये बात फिट होती है क्योंकि तीनों एक ही प्लेन में है, तो I can say r minus A vector जो होगा वो कॉम्बिनेशन होगा किसका, बी का और सी का। तो बी का और सी का कॉम्बिनेशन, तो कुछ कोफिशिएंट लेंगे हम यहाँ पे, तो हम यहाँ पे क्या लेते हैं, बी का लैम्डा टाइम्स और सी का म्यू टाइम्स, ऐसे ही होता है ना भाई। तो r minus A equal to some times of B and some times of C, मतलब कुछ जुड़ेगा कुछ घटेगा और ये एक दूसरे को प्रोड्यूस कर देंगे। आ, आप इसको और ज़्यादा सॉल्व करें तो r equal to vector A plus lambda vector B plus mu vector C, ये आप लिख सकते हैं। बोलिए क्लियर? तो एक छोटा सा पॉइंट था जो आपकी बुक में दिया था जिसको मैंने डिस्कस कर दिया। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं बेटा, equation of a plane passing through three non collinear point. तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट से होकर के जाने वाले प्लेन का equation, equation of a plane passing through three non collinear points. देखिए यहाँ पे क्या सीन है, आपके पास में एक प्लेन है और इस प्लेन में बेटा तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट है। एक पॉइंट है, पहला पॉइंट है ए, ओके, एक पॉइंट यहाँ बैठा हुआ है बी और एक पॉइंट यहाँ बैठा हुआ है सी बैठा हुआ है सपोज, ओके। तो आप इसको <clears throat> आप क्या है, आप इक्वेशन बनाना चाहते हैं। देखिए पिछले बार में क्या था कि आपको डायरेक्टली ये जो दो वेक्टर थे उनके इक्वेशंस दिए गए थे। इसको थोड़ा मुझे नीचे लिखना चाहिए ए को, इसका पोजीशन वेक्टर है वेक्टर ए, बी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है वेक्टर बी और सी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है वेक्टर सी। ये दिए गए हैं।
हाँ।
पिछले बार आपको वेक्टर्स दिए थे, इस बार वेक्टर नहीं दिए तो वेक्टर हम बना लेंगे। एक वेक्टर बन जाएगा ए सी, एक वेक्टर बन जाएगा ए बी। भाई ए सी का पोजीशन वेक्टर क्या बनेगा? Vector C minus vector A बनेगा।
हाँ।
ए बी का पोजीशन वेक्टर क्या बनेगा बेटा? Vector B minus vector A बनेगा। और एक वेरिएबल पॉइंट पी होना चाहिए बेटा, पी जिसका पोजीशन वेक्टर होता है आर। क्लियर? तो ए से लेकर के पी तक का जो वेक्टर बनेगा वो क्या बनेगा बेटा? R minus A, R minus A. अब मुझे ये बताइए, आर माइनस ए जो है ये इसी प्लेन में है, है कि नहीं है?
हाँ।
अगर मैं A B cross A C ले लूँ, A B cross A C, एक काम करो आप बी को यहाँ ले लो, नहीं नहीं अब जो था ठीक था, हाँ ठीक है। अगर मैं A B cross A C ले लूँ बेटा, मतलब ए बी को मैं ए सी की तरफ रोटेट करूँ, ये ए है, ये बी है और ये सी है। अगर मैं ए बी को बी सी की तरफ रोटेट करूँ तो बेटा नॉर्मल वेक्टर बताओ बेटा बाहर की तरफ आएगा कि नहीं आएगा?
हाँ।
तो यदि मैं इसको रोटेट करता हूं तो बेटा नॉर्मल वेक्टर मैं पिंक कलर से बना रहा हूं, बताओ वो प्लेन के परपेंडिकुलर निकलेगा कि नहीं निकलेगा? बताइए यस कि नो?
यस।
निकलेगा ना।
हाँ।
तो नॉर्मल वेक्टर जो हो जाएगा वो क्या बन जाएगा? A B cross A C. मतलब नॉर्मल वेक्टर की डायरेक्शन क्या हो गई? A B cross A C. Yes कि नो? तो मैं क्या लिख सकता हूँ by the property of dot product? मेरे पास है कि आर माइनस ए जो है मेरा इसी प्लेन में है, यस और नो? अगर मैं इसका डॉट प्रोडक्ट करूं A B cross A C के साथ तो आंसर कितना बनेगा? जीरो, क्योंकि आर माइनस ए मेरा इसी प्लेन में है और A B cross A C जो होगा वो नॉर्मल जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा?
हाँ।
ठीक है ना, मतलब इस प्लेन के परपेंडिकुलर जाएगा एक तरीके से। तो आपका जो एंगल बनेगा यहाँ पे कितने डिग्री बनेगा?
नाइन्टी।
90 डिग्री। क्लियर कि नॉट क्लियर? ये देखिए इसमें आपको समझ में आ रहा है ए बी ये है, ए सी ये है, तो ये बेटा एक्चुअली ये इस प्लेन के अंदर है और ये प्लेन के बाहर है, बाहर ऊपर जा रहा है प्लेन के, ठीक है ना।
हाँ।
तो बेटा ये एंगल कितने डिग्री बन जाएगा यहाँ पे? 90 डिग्री। तो I can write this is equals to zero. Clear?
हाँ।
इसको एलेबोरेट करते हैं, आर माइनस ए डॉट, बेटा अब इसको खोल दो, what is A B? A B is equals to B minus A. What is A C? A C equal to C minus A. ठीक है, तो ये है बेटा हमारा equation, vector form of a plane passing through three non collinear point, three non collinear point. अच्छा बेटा इसको हम क्या लिख सकते हैं बॉक्स फॉर्म में? इसे हम बॉक्स फॉर्म में भी लिख सकते हैं, R minus A B minus A C minus A equal to कितना?
ज़ीरो।
जीरो। क्लियर कि नॉट क्लियर?
यस।
चलिए तो ये हमारे पास आ जाएगा। अब आइए इसका हम कार्टेशियन फॉर्म बनाते हैं बेटा। कौन सा फॉर्म बनाएंगे हम? कार्टेशियन फॉर्म। ये तो वेक्टर फॉर्म था, अब हम बनाएँगे कार्टेशियन फॉर्म। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? तो कार्टेशियन फॉर्म हम कैसे बनाएँगे देखिए, ये मेरे पास तीन पॉइंट थे एक तरीके से। पहला पॉइंट मेरा ए था, जिसका पोजीशन वेक्टर ए था। So I can say A vector equal to x one i cap plus y one j cap plus z one k cap. अब यहाँ पे दूसरा पॉइंट बी था या सी था, व्हाटएवर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बी यहाँ ले लिया था मैंने तो कोई नहीं, अब यहीं रहने दो। तो वेक्टर बी इक्वल टू बेटा x two i cap plus y two j cap plus z two k cap, because all these are fix point है ना, सबके सब फिक्स पॉइंट है, इसलिए इनके नाम मैंने ऐसे लिए। लास्ट सी वेक्टर बेटा, C vector equal to x three i cap plus y three j cap plus z three k cap, ठीक है बेटा। और यहाँ पे एक पॉइंट है बेटा P, and this point is P having the coordinate x y z. तो बेटा आर वेक्टर इक्वल टू, ये तो जानते ही हो हमेशा से, x i cap plus y j cap plus z k cap. अब देखिए मैं लिख रहा हूँ इक्वेशन, आप समझने की कोशिश करेंगे। R minus A dot B minus A cross C minus A equal to zero. Okay, अब मैं इसको लिख रहा हूँ, देखो आप समझना, बताना नहीं आया समझ में तो। बेटा ये x minus x one i cap plus y minus y one j cap plus z minus z one k cap बनेगा कि नहीं बनेगा? जली दिमाग की बत्ती भाई, आर आपके पास एक्स वाई जेड है और ये x one y one z one है, तो यही तो बनेगा ना।
हाँ। हाँ।
डॉट, ये क्या है भैया, क्रॉस प्रोडक्ट है, तो क्रॉस प्रोडक्ट में ऊपर आता है i cap j cap k cap. पहले कोफिशिएंट बी माइनस ए के हैं, क्या बी माइनस ए के coefficient x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one बनेंगे कि नहीं बनेंगे? क्योंकि जब आप बी से ए को माइनस करोगे तो देखो x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, और फिर सी से ए को माइनस करोगे तो क्या coefficient x three minus x one, y three minus y one और z three minus z one बनेंगे कि नहीं बनेंगे?
Z हाँ।
And this equals to zero. अब चलिए डॉट प्रोडक्ट होगा तो i cap i cap one हो जाएगा और ये यहाँ आके बैठ जाएगा। So finally your equation will be x minus x one, y minus y one, z minus z one, here it is x two minus x one, here it is y two minus y one, here it is z two minus z one, here it is x three minus x one, here it is y three minus y one, here it is z three minus z one equal to कितना?
ज़ीरो।
जीरो। कोई दिक्कत है क्या?
नहीं।
कोई प्रॉब्लम है क्या?
नहीं।
तो ये जो आपके पास में ये बन गया आपका condition of equation of a plane containing three points, three non collinear point, ठीक है ना। अच्छा, कभी कभी इसमें ये आ जाता है कि प्रूफ करो कि चार पॉइंट जो है कोलिनियर है, एक और पॉइंट दे देगा। ये देखो बेटा, जैसे एक पॉइंट तो अपने पास में है, ये किस स्पेशल केस में बता रहा हूँ, पुराना तो हो चुका। एक पॉइंट आपके पास में ए है x one y one z one, दूसरा पॉइंट है B x two y two z two, तीसरा पॉइंट सी भी है x three y three z three. बेटा चौथा पॉइंट आपको दे दिया D x four y four z four, और बोला कि प्रूफ करो, सर्च करो कि ये कोलिनियर है या नहीं है। तो क्या कर सकते हो बेटा, अगर कोलिनियर हो, ओ सॉरी कोप्लेनर बोलना था मुझे, कोलिनियर बोल गया। अगर कोप्लेनर होगा तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा कि नहीं करेगा? मतलब x की जगह पे x4, y की जगह पे y4, z की जगह पे z4 put करने पर अगर जीरो आ गया मतलब वो चौथा भी उसी प्लेन में है, और जीरो नहीं आया मतलब वो चौथा उस प्लेन पे नहीं है।
Z not
ओके, सो what, फिर यहाँ पे x4 four minus x one, y four minus y one, z four minus z one, और यहाँ वही है x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one and x three minus x one, y three minus y one, z three minus z one.
Z
This should be equal to zero. अगर जीरो के इक्वल प्रोड्यूस कर रहा है तो ये सेम प्लेन में है, अदरवाइज नहीं है। डन,
हाँ
ओके। <clears throat> तो ये हो गया बेटा कंडीशन ऑफ कोप्लेनरिटी, ठीक है ना। तो सारे हमने इक्वेशंस यहाँ पे निकाल लिए हैं। नेक्स्ट हमारा आ रहा है normal form of a plane. Okay, हमारा इक्वेशन आ रहा है normal form of a plane. तो normal form of a plane में आपको जो जानकारी दी रहेगी वो कुछ इस तरीके का रहेगा आपके पास में। ये देखिए, ये आपके पास में एक थ्री डायमेंशनल एक्सेस है, दिस इज एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस, क्लियर है। और एक आपके पास में एक प्लेन रहेगा, क्या रहेगा, एक आपके पास में एक प्लेन रहेगा कुछ इस तरीके से। ये आपके पास में प्लेन है, आपको इस प्लेन का इक्वेशन बताना है। अब याद रखिए इस प्लेन में आपको प्लेन के बारे में कुछ नहीं दिया गया, प्लेन के ऊपर जो जो चीज़ें हैं वो दी गई हैं। ये ओरिजिन है, इसमें आपको प्लेन से ओरिजिन पर एक परपेंडिकुलर डालोगे, उस परपेंडिकुलर की लेंथ दी रहेगी। हम्म, क्या रहेगी इस परपेंडिकुलर की लेंथ आपको दी रहेगी।
लेंथ
इस परपेंडिकुलर की लेंथ होती है पी। क्या होती है बेटा?
पी
पी होती है। ये परपेंडिकुलर की लेंथ आपको पी गिवन है। और व्हाट इज दिस बेटा, ये नॉर्मल कहला गया, ये एन वेक्टर कहला गया। What is this vector is n vector. N vector का जो यूनिट वेक्टर होगा बेटा क्या बनेगा? एन कैप। क्या बनेगा?
एन क्या
एन कैप। समझ में आ गया कि नहीं आया?
आ गया
ओके, तो अगर ये पॉइंट सपोज एन है तो O N vector is called completely n vector, complete vector. बोलो हाँ है ना, नहीं कहलाएगा क्या? ये कंप्लीटली वेक्टर है ओ एन वेक्टर। ओके, और इसका जो यूनिट वेक्टर होगा वो बनेगा एन कैप। क्या बनेगा बेटा?
एन क्या
एन कैप। तो इक्वेशन ऑफ द प्लेन याद करेंगे आप।
Equation of plane, equation of plane क्या होगा देखिए, याद करेंगे आप। Vector r, vector r dot n cap equal to P, vector r dot n cap equal to P, clear? Vector r dot n cap equal to P, ये आपका equation of plane है। तो आर मतलब कोई भी पॉइंट वेक्टर है यहाँ पे, सपोज ये ले लो, यहाँ पे आर ले लो, ओके, ये देखिए, ठीक है, ये पॉइंट पी है, तो बेटा इसका वेक्टर कितना बनेगा, वेक्टर आर, बोलिए यस और नो,
यस।
ठीक है। तो <clears throat> vector r dot n cap equal to P, any problem?
No.
ठीक है ना, वेक्टर आर, अब इसको प्रूफ कैसे करते हैं, इसका प्रूफ भी मैं आपको बना सकता हूँ, चलिए देख लेते हैं इसका प्रूफ कैसा है। अ, देखिए ये यहाँ पे जो, अ, वेक्टर है एन कैप है, एन कैप की लेंथ कितनी है वन, एन कैप की लेंथ कितनी है वन, और टोटल ओ एन वेक्टर जो है वो एन वेक्टर है। टोटल एन वेक्टर क्या है, ओ एन वेक्टर। तो ओ एन वेक्टर की लेंथ कितनी है, पी, मतलब एक कदम का वेक्टर एन कैप है और टोटल पी कदम का वेक्टर है। So you can write N vector equal to P N cap, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो, क्योंकि एन कैप को आप अगर पी टाइम्स मूव करोगे तो वहीं तो पहुँच जाओगे पूरा एंड में, यस और no.
हाँ। Yes.
And this is N P vector, this is N P vector, clear.
हाँ।
ये कौन सा वेक्टर है बेटा, N P vector.
N P.
N P vector equals to, ये बेटा इसका पी का पोजीशन वेक्टर है आर। सो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, देखिए आप, मैं लिख सकता हूँ कि सिंस बेटा ये देखो ये इस पे परपेंडिकुलर है, यहाँ पे 90 डिग्री है because ये हमने इस पे परपेंडिकुलर खींचा है। मैं लिख सकता हूँ N P vector dot O N vector, N P vector is perpendicular on N cap. But देखो बेटा एन पी वेक्टर ये वाला जो वेक्टर है, ये जो वेक्टर है बेटा N P vector, green colour से दिखा रहा हूँ, क्या ये एन वेक्टर के परपेंडिकुलर है कि नहीं है एन कैप के, है।
हाँ।
So by definition N P vector, N P vector dot N cap equal to कितना हो जाएगा बेटा, zero. N P vector equal to position vector of P, that is R vector है, minus position vector of N. N का पोजीशन वेक्टर मैंने अभी आपको लिखाया है पी एन कैप, होता है कि नहीं होता है, P N cap dot N cap equal to कितना बेटा, जीरो।
ज़ीरो।
मल्टीप्लाई कर दीजिए, R dot N cap minus P dot N cap dot N cap equal to कितना, जीरो। आपको पता है कि यूनिट वेक्टर का मॉड वन होता है और उनके आपने पढ़ा था वेक्टर ए का स्क्वायर इज इक्वल्स टू उसके मॉड का स्क्वायर, क्लियर। तो यहाँ पे यूनिट वेक्टर का square is equal to mod of N cap का स्क्वायर, और भैया यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होता है तो वन का स्क्वायर तो वन ही हो जाएगा ना, तो यहाँ पे ये चीज़ क्या बन जाएगी वन, तो R dot N cap Minus P into one equal to zero. तो पी वन जा पी हो गया। So R dot N cap minus P equal to zero, so R dot N cap equal to P. बोलो आ गया समझ में?
हाँ।
क्लियर है? तो ये है अपना <clears throat> डॉट प्रोडक्ट। क्या है अपना ये? डॉट प्रोडक्ट फॉर्म में है, बट कौन सा फॉर्म है बेटा? Normal form of the plane. कौन सा फॉर्म है बेटा?
Normal form.
हाँ, नॉर्मल फॉर्म। ये थोड़ा सा अनकन्वेंशनल है, बच्चे इसमें दिक्कत महसूस करते हैं, तो normal form of the plane है। क्लियर हो गया?
Clear.
Any problem? अब इसका मैं कार्टेशियन फॉर्म बना देता हूं, है ना। कौन सा फॉर्म बनाएंगे इसका हम?
Cartesian.
Cartesian form. देखिए जो आपने इक्वेशन निकाला है वो आपका इक्वेशन आया है vector R dot N cap equal to P. तो आर की वैल्यू रख दो भाई, आर तो वेरिएबल पॉइंट वेक्टर होता है, X I cap plus Y J cap plus Z K cap, R हो गया। एन कैप मैंने अभी आपको पढ़ाया था थोड़ी देर पहले, ऊपर पढ़ाया था, ये देख लो भाई साहब, L I cap plus M J cap plus N K cap पढ़ाया था, कहाँ चला गया ये देखो, याद आया कुछ? मैंने बताया था एन कैप का, मैंने बताया था एन वेक्टर होता है complete normal vector, A B C इसके डायरेक्शन रेशियो होते हैं, तो उसका यूनिट वेक्टर बनाओगे तो क्या बन जाएगा, L I cap plus M J cap plus N K cap, direction cosines, yes की नो?
ठीक है। यस।
तो वापस आ जाओ, तो मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ L I cap plus M J cap plus N K cap. N L M N क्या है बेटा? डायरेक्शन कोसाइंस है। क्या है? डायरेक्शन कोसाइंस। किसकी? नॉर्मल वेक्टर की। किसकी है बेटा?
नॉर्मल।
नॉर्मल वेक्टर की। अभी तक बेटा प्लेन में आपका जो वेक्टर बन रहा था वो एन वेक्टर बन रहा था, अब इसका यूनिट वेक्टर क्या बन रहा है बेटा? एन कैप, ठीक है।
हाँ।
तो इक्वल टू जीरो ये दे रखा, ओ no no no, equal to P है भाई, इक्वल टू कितना है बेटा? पी, ये देखिए पी है। सॉल्व करते हैं बेटा, एल इंटू एक्स तो ये बन जाएगा L X plus M Y plus N Z, L के साथ एक्स का, एम के साथ वाई का, एम जेड इक्वल टू कितना? पी। ये है, क्या है ये? This is normal form of the plane in Cartesian sense, ठीक है ना। तो ये कार्टेशियन सेंस में हमने normal form of the plane लिख लिया। एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
कोई दिक्कत है क्या?
नो।
तो ये Cartesian equation of the plane अपने पास बन चुका है, ठीक है। अब एक चीज आती है conversion of standard form into normal form. Conversion of standard form into normal form.
कैसे करेंगे कन्वर्जन स्टैंडर्ड फॉर्म का नॉर्मल फॉर्म में? देखिए जो आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है R dot N equal to D होता है, और जो नॉर्मल फॉर्म होता है वो होता है R dot N cap equal to P. दोनों में फर्क है। ये एन क्या है? ये नॉर्मल वेक्टर है। यहाँ पे एन कैप क्या है? नॉर्मल यूनिट वेक्टर है। डी क्या है? जस्ट एक कांस्टेंट है। और पी क्या है? P is the perpendicular from the origin, perpendicular from the origin. आइए कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो कन्वर्जन के लिए मैं अपने पास में ले लेता हूँ R dot N cap equal to D. Clear है? ये मेरे पास मेन इक्वेशन है। बेटा कुछ नहीं करना आपको, आपको दोनों तरफ मैग्नीट्यूड ऑफ एन का डिवाइड कर देना है। क्या कर देना? मैग्नीट्यूड ऑफ एन का। जैसे ही आप डिवाइड करोगे बेटा ये एन कैप बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? तो R dot N cap is equals to, बेटा ये जो डी अपॉन एन है इसी को हम पी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसी को हम? पी। यही परपेंडिकुलर फ्रॉम द ओरिजिन होती है। क्या होती है? Perpendicular from the origin. So this is equals to D by mod N. Clear हो गया? तो यही आपका बन जाएगा नॉर्मल फॉर्म। क्या बन जाएगा? नॉर्मल फॉर्म। तो करना कुछ नहीं है, केवल स्टैंडर्ड फॉर्म को नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए आपको मॉड ऑफ एन का डिवीजन कर देना है। ओके, सिमिलरली अगर आपके पास कार्टेशियन फॉर्म में इक्वेशन है, स्टैंडर्ड फॉर्म क्या पढ़ा है मैंने आपको, A x plus B Y plus C Z plus D equal to zero. तो सबसे पहले डी को इधर ले जाओ, तो A x plus B Y plus C Z equal to कितना बेटा? Minus D. And make sure बेटा ये पॉजिटिव होना चाहिए, minus D. Make sure minus D is positive. अगर पॉजिटिव नहीं है तो माइनस साइन का पूरे में मल्टीप्लाई करके उसको पॉजिटिव बनाओ। देन अगले स्टेप में क्या करना है आपको बेटा, A x plus B Y plus C Z equal to minus D whole divided by यहाँ भी यहाँ भी किस चीज़ का, under root A square plus B square plus C square, और यहाँ भी बेटा under root A square plus B square plus C square. तो ये क्या बन जाएगा बेटा, ये बन जाएगा A upon under root A square plus B square plus C square into x plus B upon under root A square plus B square plus C square into y plus C upon under root A square plus B square plus C square into कितना, जेड इक्वल टू, बेटा ये जो टर्म है ना ये परपेंडिकुलर लेंथ है। क्या है ये? Perpendicular length from the origin. अब आपको दिख गया है क्या ये एल है कि नहीं है? So this is L x, ये क्या बन गया बेटा एम वाई, और प्लस क्या बन गया एन जेड इक्वल टू कितना पी। डन। तो ये आपका यही मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, L x plus M Y plus N Z equal to P. Clear? So this is all about normal form of the plane. Normal form of the plane यहाँ पे खत्म हो जाएगा। तो normal form of the plane से आपको प्लेन के नॉर्मल की डायरेक्शन कोसाइंस पता चलती हैं और perpendicular length from the origin भी पता चल जाती है। तो जब भी आपको क्वेश्चन आए कि perpendicular length from the origin निकालो तो आपको यही फॉर्म लगाना है, ठीक है।